कवको और उश्तर पादपो की जड़ो के मद कवकमुल मैको रिजिया क्रियातमग सहचार पाया जाता है शिरोसिस सहतूत फल का बैग्यानिक नाम है सरपो की बिस ग्रंथिया बिनोम ग्लेंड कसेरुकी प्रानियों की लार ग्रंथियों आंग के समान होता है निपेन थिस खसियाना नामक पौधा मेगाले में पाया जाता है कोलोसल स्विग्ड सबसे बड़ा अकसीरुकी है लीची के फलो को एक बीजी बेरी साखा के अंतरगात रखा गया है हल्दी पोधा तना से प्राप्त होता है लेकिन खाने वाला हिस्सा परकंद रिजोम होता है रेसम का किड़ा अपने जीवन काल के विपावस्था में बनिजी तन्तु कोमर्सियल फाइबर उत्पन करता है एकी डिना वैसा अस्तन पाई है जो अंडा देता है जानने की इच्छा परकट करना तथा गुड चिंतन करना मानाप को बानर से अलग करता है अफिम मौर्फीन पोष्टे के पौधे के अध्वपके फल से राप्त होता है सुस्क जलबायों में अनुकूलित पेड़ पौधो को मरू भीद चेरोफाइट कहा जाता है अधिप पादप इपिफाइट या अंत्रिक सहरा के लिए अन्य पादपो पर निर्भर होता है टीक और माइट मकडी बंस से संबंदित है जुगनों की चमक लिउसी फेरा के कारण होती है सन हेंप जूट फलुयम से प्राप होता है लेग हिमो गलोविन लेगियों मूल गरन्थी में पाए जाती है जय विकास के पच में जिवासमों से परत्याच परमान राप्त होते है जिवो के उद्विकास के संदर में सैलमेंडर हजगर कंगारू अनुकर्म सही है कौकरोच और सिल्वर फीस में खुला परी संचरन तंत्र होता है अस्तन पाए भूर्न के उस्वजनिय उत्पाद अपरा यानि फलेसेंटा द्वारा उसरजित होता है विज्ञान के पलियेंटोलावजी साखा केंतरगत जिवासमों का ध्यान किया जाता है नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पादप हेलोफाइट कहलाता है लिगनीन नामक पाउधा जैला मुतक पर जमा होता है DNA संसलेशन तथा हिस्टोन प्रोटीन को उसका चक्र के यह सवस्था में बनते हैं डूबने से हुई मिर्तिव का पता लगाने के लिए डाइटम जिव का परियोग होता है वे जिवान जो वायो मंडल ये नेट्रोजन को नेट्रोजन के यवगेक में परिवर्थित करते हैं नेट्रोजन इस्थिकारी जिवानों कहलाता है अधिक नमक वाले अचार में जिवानों जिवदर्व कुंचित होकर मर जाते हैं तलाबों और कुऊं में गैंबूस या फिस जन्तु को छोड़ने से मच्छड मर जाते हैं। विस फेनॉल ए खाज समबेश्टन समागरी के विकास के लिए परियोग में लाए जाता है। परति जैविक एंटिबोडी मुखेता जिवानों से प्रप्त होता है। इस्ट को उसका जैमेज इंजायम विकर में उपरस्तित होता है। जब एक ही जीन दो या दो से अधिक भीन भीन लचनों को एक साथ नियंतित करता है। तो उसे बहु परविता का नियम करते हैं। अधिकास इंजायम बीच से 35 डिग्री ताप पर सर्वधिक शक्रिये होते हैं। सुखा सहे सुता से सम्मधित हर्मुन एफसेसिक हर्मुन है। करता है। झाल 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 झाल